Good morning students, how are you all? I hope you all are fine and doing well. So today is Thursday and Thursday is revision day. क्या है आज? आज Thursday है और Thursday को हम क्या करते हैं? Revise करते हैं. तो आज हम क्या revise करेंगे? अब हमारा running में कौन सा chapter है? अब हमारा running में chapter है? Addition. तो addition में हमने क्या क्या कर लिया? Perform the addition of three-digit numbers without and with regrouping. इसका मतलब हमने three-digit वाले जो sum हैं, वो without carry और with carry दोनों के साथ हमने कर लिये हैं. यह जो हम book का सबसे पहले देखते हैं to do की हमने क्या क्या क्या, इस में लिखा होता है कि हमने इस chapter में क्या क्या करना है. तो अभी हमने क्या क्या कर लिया? हमने perform the addition of three-digit numbers without and with regrouping. यह हमने कर लिया यानि कि without और with carry वाले three-digit वाले sum हमने कर लिये हैं. Perform the addition of four-digit numbers without and with regrouping. मतलब वही कि four-digit वाले भी हमने without और with carry वाले कर लिये हैं. अभी next हमारा आएगा examine the properties of addition of numbers हम इसमें क्या बताएंगे हम इसमें property आपको बताएंगे कि property addition की property कैसे होती है और उस sums को हम कैसे करते हैं estimate sum to the nearest tens or hundred estimation कैसे करते हैं estimation मैंने तुम्हें बहले बताया था अब उसके plus के sums है वो कैसे करने हैं वो भी मैं आपको next week बताऊंगे solve real life problem based on addition real life problem means जैसे हम वो long questions करते थे जो word problems होती है solve real life problems मतलब जो word problem होती है तो यह हम तीनों यह जो topic हैं यह तीनों हम next week करेंगे अब आपका page है यह वाला इसको आप खुद solve करेंगे यह बहुत simple है अब हम start करते हैं 2.1 2.1 में देखो आपके कुछ sums है यह आपकी कैसे है without carry है और इसमें ही आपके कुछ sums ऐसे है जो with carry वाले है तो आपने यह आपको मैंने homework में दिया था आपको यह homework में करना है और जो यह वाले sums है यह वाले आपने अपनी notebook में करने है clear है आप लोग यह आपने अपनी notebook में करने है यह book में ही करने है notebook में इसको पहले आप sum बनाएंगे ऐसे वाला फिर आप इसको करेंगे clear है आप लोगों को next exercise 2.2 इसमें भी आप देखे कि पहले आपके कुछ sums हैं जो without carry है 1, 8, 9, 6, 2, 8, 3, 4, 1, 5, 3, 5, 8 तो यह सारे आपके इसमें without carry भी है और इसमें आगे आपके with carry भी है तो यह भी आपको book में करने है यह मैंने आपको homework दिया है और यह जो वाले है arrange the following numbers in columns and add them in your notebook देखो इसमें भी लिखा हुआ है कि आपको अपनी notebook में करना है तो इन sums को आपने column बना कर ऐसे वाले column में इसमें बना के पूरा आपको sum बनाना है फिर आपको इसको करना है clear है आपको अब next है यह देखिए 3 lines वाले 1, 2, 3 3 lines हैं अब 3 lines को इनको add करना है और यह carry वाले है आपके इसमें आपने carry भी लेना है और इसको अच्छे से solve करना है पर यह book में ही करना है next है next में आपको arrange the following numbers in column and add them in your notebook तो अब इसमें क्या करना है इसमें वैसे ही आपको column बना कर इसको solve करना है clear है आपको इन सब को आप अपनी notebook में पूरे sum की तरह बनाएंगे और इसको solve करेंगे अब यह है आपका properties addition वाला यह मैं आपको next week कराऊंगी आपने पहले नहीं करना है क्योंकि बेटा समझ के करना है जो करना है maths को जितना हम समझेंगे और जितना हम revision करेंगे उतना हमारे लिए अच्छा होगा और हम अच्छे से revision करेंगे चले अब हम revision करते हैं worksheet पर यह आपकी revision worksheet है जैसे मैं आपको हर chapter की देती हूँ तो यह भी अभी तक जो हमारी 2.3 exercise है वहाँ तक की यह worksheet है देखी क्या लिखा है maths revision worksheet class 3rd chapter 2 edition अब इसमें first sum कौन सा है add the following numbers add the following numbers में आपको यह 3 digit वाले sum दिये हुए है आपने इन 3 digit वाले sum को plus करना है और यहाँ पर उनको लिखना है यह with carry वाले हैं आपके मतलब आपको इसमें carried over आएगा जैसे 8, 7, 15, 5 here, 1 carry here, 5, 4, 9, 1 10, 0 here, 1 here 2, 3, 5 and 1, 6 इस तरह से आपको यह solve करना है next question है आपका arrange the following numbers in column and add them फिर से वही question है arrange the following numbers in column and add them जो मैंने आपको आपकी book में बताया कि आपको notebook में करने हैं वही समझेंगे वो समझ मैं आपने यहाँ पर column बना के लिखने है देखो मैंने यह बना के आपको दिया हुआ एक तरह से बस आपको यह number यहाँ पर put करने हैं और इसका solution करना है clear है आप सबको इन numbers को हमें arrange करना है ऐसे lines में और फिर इसको यहाँ पर लिखना है और इसको solve करना है अब आपके four digit के number आ रहे हैं देखिए four digit के two lines वाले हैं इसमें भी आपको same यह भी carry वाले हैं यह मत समझना कि कोई carry वाले हैं carry वाले ही sums हैं आपको यह carry वाले sums दिये हुआ हैं इनको आपको दोनों को करना है और please अच्छे से अपना काम सब अच्छे से करेंगे और Saturday को मुझे यह send करेंगे आप लोग next है arrange the following numbers in column and add them फिर से आपको यह वाले column बनाने के sum हैं क्योंकि आपकी exercise में यह को 2.3 तक ऐसे ही है कि आपको पहले sum है फिर उसके बाद आपको arrange वाले sum है arrange के confused नहीं हो arrange में मतलब ही होता है कि आप इनको arrange करेंगे इसके column में column जैसे ही मैंने बना के दिया हुआ है आपको देखो इसमें आप इसको arrange करेंगे और notebook में आपने खुद बना के करना है जो आपके notebook की exercise मैंने आपको दी है वो आपने खुद बना करनी है ठीक है तो अब इसमें इस column को मैंने बना के दिया है और ये आपके पर number है देखो दो इन दो को आप इस column में बनाएंगे और फिर इसको solve करेंगे चाहे तो आप ये वाला number पहले लिख सकते हैं आपको इसको करना है अब देखिए कौन से हम आगे अब आगे add the following numbers add the following numbers तो पहले भी आपके चल रहे हैं पर ये कौन से हैं ये three lines वाले है one two three ये three lines वाले हैं इसमें कैसे करेंगे वैसे और ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि plus हम किस side से करते हैं once वाले side से करते हैं अब ये जो three lines आगी ना ये three lines क्या होगे इसकी addends ये तीनों line को हम क्या बोलते हैं addends addends वाले ये तीन line है और हम इसको solve करके यहां पर लिखेंगे ये देखिए ये two sums हैं मैंने जादर sums आप लोगों को नहीं दिया हैं क्योंकि आपके book में भी हैं तो लेकिन आप ये भी करके और ये worksheet आप अपनी करके अपनी notebook में paste करेंगे clear है आपको आप अपनी worksheet करके आप अपनी notebook में paste करेंगे और अब ये three lines वाले आगे अब इसको हम ऐसी solve करेंगे दोनों देख लीजे आप बिटा miss नहीं करना है कोई भी problem है आपको लगता है कि हमें नहीं आ रहा तो please मुझे से पूछो मुझे कोई problem नहीं है आपको बताने में तो एक आप अच्छे से पूछे arrange the following numbers in column and add them फिर से वही same है है same पर pattern change है क्यों क्योंकि अब ये three देखो आप ये three numbers है one, two, three इसके three items है अब आप ये मत करना कि first वाला लिखना फिर second लिखना फिर third लिखना टिक कर लेना था कि आप confused नहीं हो लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आपने लिख दिया तो आप कोई भी number उपर नीचे लिख सकते हो पर आपका plus सही आना चाहिए ये आपकी worksheet है अरेंज करना है देखो आपको वान तू थ्री इस तरह से अरेंज करके आपने इसको सॉल्फ करना है अब मैं आपको ये worksheet एक बाद फुल से दिखा देती हूं शुरू से पहले आपको जो समजय है वो थ्री डिजिट वाले है फिर उनी को अरेंज करने के लिए बनाना है फिर आपके पास फोर डिजिट वाले सम है फिर आपको उनको अरेंज नमबर column and add them ठीक है फिर उनको column में वो करना है फिर आपके पास फिर आपकी 4 डिजिट वाली 3 lines वाले आगए है अब आपके पास यह 4 डिजिट वाले 3 lines वाले हैं आप इसको solve करेंगे क्लियर है आप सबको कोई भी extra काम अपने नहीं करना है क्योंकि बेटा पहले जो कराया है उसकी ही रिवीजन अच्छे से करने हैं पहले आप जो कर रहे हो उसकी रिवीजन आप अच्छे से करो फिर आप एक्स्टर काम अगर आप करना चाहते हो तो आप अपने घर पर कर सकते हैं ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप नहीं कर सकत क्लियर है बच्चो कि नोट्बूक में इस वर्कShit को आपको पेस्ट करनाहै और है और आपको व्रॉमवक् estado करना मेच कर मोड़ेय। सेंड करना है क्लियर है अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप प्लीज मुझे मेसेज कीजी कोई भी इशू है कोई आपको ऐसा लग रहा है कि आपको नहीं आ रहा तो आप मुझे मेसेज या कॉल करके भी पूछ सकते हैं ठीक है बच्चो आज सिर्फ रिवीजन थी और मेरे ख्याल से आज आपको आ गई होगी क्या सिंपल वे में हमें प्लेस करना है प्लेस करने वाली है और प्लेस आप लोगों को बच्चों को वैसी अच्छा लगता है तो प्लेस आप इसमें सिर्फ एडिशन का ही है आप अच् तो आई गया होगा सो thank you have a nice day